बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम YT family, welcome back to my channel. तो आज आपके लिए ईद का बहुत ज़बरदस्त डिज़ाइन लेकर आई हूँ जो कि baby frock design है और ये हैंडमेड डिज़ाइन है। बच्चों की फ़्रॉक्स पर इस तरह की डिज़ाइनिंग बहुत खूबसूरत लगती है। तो यहाँ पर ये मैंने सिल्क का फैब्रिक लिया है और वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि एक भी पार्ट मिस हुआ तो आप इस तरह से डिज़ाइन नहीं बना सकेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने फैब्रिक खोल लिया है और इसकी जो चौड़ाई ले रही हूँ वो 25 इंचेस है इस तरीके से। और इसी के साथ साथ लंबाई में आप अपने हिसाब से जितनी बच्चे का बच्ची का साइज़ हो उतना ले सकती हैं। तो मेरे पास यहाँ पर ये जो लंबाई है वो 24 इंचेस है। सबसे पहले मैं यहाँ पर चौड़ाई वाली साइड से हमने निशान मार्क करना है, तो 4 इंच पर सबसे पहला निशान लगा लेंगे इस तरीके से और इसी तरह से इस साइड से भी 4 इंच पर निशान लगा लेंगे। दोनों साइड से 4 4 इंच हमने छोड़ देना है क्योंकि हम शोल्डर से जो है ना छोड़ देंगे आर्म होल के लिए। अब यहाँ से जो निशान हम लगाएंगे वो 1 इंच का लगाएंगे, इस तरह से 1 1 इंच के निशान लगा देंगे। इसी तरह से बिल्कुल दरमियान में भी हमने इसी तरह से मार्किंग कर देनी है। अब यहाँ से लंबाई वाली साइड से मैंने 12 इंच पर देखिए निशान लगा लिया है इतना, तो हमने लाइनें भी इतनी ही लगानी है। तो यहाँ पर मैंने फाइनल लगा दी है। अब यहाँ पर हमने सबसे पहले जो है सीधी लाइन लगा देनी है, बिल्कुल सीधे स्ट्रेट। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। अब इसी तरह से यहाँ पर जो हमने 12 इंच पर लगाई थी यहाँ पर हम एक लाइन लगा देंगे। लंबाई वाली साइड से हमने जो निशान मार्क करना है वो पहले 2 इंच का छोड़कर हमने फिर 1 1 इंच के निशान लगा देने हैं इस तरह से। दोनों साइड से इस तरह से करना है। अब यहाँ पर भी हम जो है इसी तरह से लाइन लगा देंगे, बिल्कुल स्ट्रेट इस तरह से हम अपनी लाइंस लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने ये बना ली है। अब जहाँ पर मुझे डिज़ाइन बनाना है सबसे पहले यहाँ पर ये बॉक्स है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर डिफरेंट कलर का चौक ले रही हूँ। इस तरह से हम पहले बॉक्स में इस तरह से लाइन लगाएंगे, एक बॉक्स छोड़ देंगे, फिर दूसरे में इस तरह से, ताकि आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ आ सके। अब ये बॉक्स छोड़कर यहाँ पर हमने लाइन लगानी है, इसी तरह से ये बॉक्स छोड़ना है और सेम इसी तरह से यहाँ पर एक लाइन लगानी है, ठीक है। इसी तरह से दरमियान में क्रॉस बना देना है इस तरीके से। देखिए सेम इसी तरह से अब हमने दो लाइन छोड़ देनी है और इसी डिज़ाइन को रिपीट करना है, दो लाइनें छोड़कर। अब यहाँ पर भी हमने इसी तरह से लाइन और एक बॉक्स छोड़ना है, फिर लाइन, दरमियान में क्रॉस। इसी तरह से फिर हमने यहाँ पर दो लाइनें छोड़ देनी है और डिज़ाइन को फिर से रिपीट कर देना है।
दरमियान में क्रॉस। तो इस तरीके से देखिए ये मेरी पूरी लाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब इस साइड से हमने दो लाइन इधर से भी छोड़ देनी है। देखिए ये दो लाइनें छोड़ने के बाद मैं अपना डिज़ाइन फिर बना रही हूँ इस तरह से। डायगोनल लाइन हमने बॉक्स के अंदर लगानी है क्रॉस बना के। इसी तरह से हमने इस सारे डिज़ाइन को जो है कंप्लीट करना है। देखिए सारे जो है ना बराबर आ रहे हैं इसके। इस तरह से ये बनाने के बाद अब हमने ये देखिए दरमियान में जो लाइनें छोड़ती हैं ना इसके, ये बनाने के बाद ये वाली, अब हमने यहाँ पर एक बिल्कुल सीधी इस तरह से लाइन लगानी है क्रॉस वाली लाइन के दरमियान में इस तरह से, इस तरह से। अब इस साइड से जो लाइनें हमने दो छोड़ दी थी यहाँ से हमने इस साइड की लाइन लगा देनी है। तो इस तरीके से अपने डिज़ाइन को कंप्लीट कर लिया मैंने। देखिए ये सारा, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने डिज़ाइन को ज़्यादा करना चाहे तो ज़्यादा भी सेम इसी मेथड के साथ बढ़ा लेंगे। अब मैंने यहाँ पर ये नीडल लिया है और इसी के साथ साथ यहाँ पर ये मेरे पास पर्ल्स है जो बहुत बारीक वाले मैं यूज़ कर रही हूँ इस तरह से, ठीक है। और नीडल में मैंने जो है ना डबल धागा डाल दिया है। अब ये जो डिज़ाइन हमने बनाया है, ठीक है, इसको हमने यहाँ से लेना है नीचे से और यहाँ से जो लाइन जिस तरह से हमने बनाई है ये देखिए इसी तरह से मैं अपने धागे को भी लेकर आई हूँ। यहाँ से हम इसको खींच लेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और यहाँ से हम इसको पक्का करेंगे। और अब हमने इसी के साथ जो है ना जो बारीक वाला पल्स है ये वाला पतला, ये हम यूज़ कर लेंगे। अब हमने इसको यहाँ से इस तरह से लेकर जाना है, ये देखिए इस तरीके से, और इस त-, इसको भी हमने यहाँ से डबल करना है, पक्का करना है हमने, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसको जो है ना जोड़ना है। जब हम टू या थ्री बार हम पल्स के अंदर से लेकर जाएंगे तो हमारा ये जो डिज़ाइन है ये भी पक्का हो जाता है। ये देखिए फिर मैं नीचे ले आई हूँ। अब हमने इसके नीचे इसको जो है ना लॉक लगा देना है इस तरीके से। देखिए जहाँ पर हमने इसको कीरा लगा देनी है। अब यहाँ से मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ, आप चाहे तो नेक्स्ट डिज़ाइन में जा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ से कटिंग कर लेती हूँ। अब यहाँ से भी हमने सेम इसी तरह से यहाँ से पकड़ना है। ये देखिए जिस साइड की लाइन हो उसी तरह से हमने अपने नीडल को लेकर जाना है और यहाँ से हमने फिर हाथ की मदद से पकड़ के पक्का करना है। तो इसके ऊपर भी हम इस तरह से पल्स लगा देंगे, ठीक है। तो पल्स के अंदर से भी हम टू या थ्री बार जो है लेकर जाएंगे ताकि हमारा जो पल्स है वो भी इसके साथ अच्छे से जो है ना जुड़ जाए।
इस तरह से। और ऊपर इसका लॉक नहीं लगाना, हमने नीचे लेकर जाना है अपने धागे को और यहाँ से इसको जोड़ देना है, ठीक है, गिरा लगा देनी है इस तरीके से। देखिए ये दोनों मैंने यहाँ पर इस तरह से बनाए। अब बिल्कुल दरमियान में जो हमने क्रॉस लगाया, ठीक है, ये वाला क्रॉस, अब हमने इसको कैसे बनाना है, इसको हम यहाँ से लेंगे ऊपर से और यहाँ से, फिर हमने इस साइड पर आना है इस तरह से, फिर हम इस साइड पर हमने ये जो पूरा बॉक्स है इसको हमने इस तरह से लेकर आना है। ये देखिए ये चारों साइड से मैंने आप देख सकते धागे लेकर आए और इसको हमने खींच लेना है। तो ये देखिए इस तरह से ये फ्लावर बन जाएगा। तो इसको जो है ना टू पेटल एक साइड पे करने और टू एक साइड पे करके दरमियान से हमने इसको पकड़ना है। देखिए अब हम इस साइड से पकड़ेंगे इस तरह से और अब हम इसको जो है ना इस तरह से नीट कर लेंगे, वो पक्का कर देंगे इसके साथ। और इसी के ऊपर भी हम इस तरह से पर्ल्स लगा देंगे। तो फ्लावर के पेटल्स को हमने दो एक साइड पे करने हैं और दो एक साइड पे करके फिर इसको जो है ना इस तरह से पक्का करना है। इस तरह से हम इसको दो या तीन बार जो है ना पल्स के अंदर से लेकर जाएंगे। तो ये देखिए ये फ्लावर की शेप आई है इस तरह से। सेम इसको भी हमने नीचे लेकर आ गए। अब ये वाला जो है इसको हमने जिस साइड पर हमने लाइन लगाई है उसी तरह से हम नीडल को लेकर जाएंगे इस तरह से और इसको भी हम इस तरह से खींच लेंगे, क्योंकि जितने अच्छे से आप इसको ट्रेस करेंगे उतना ही आप अच्छे से डिज़ाइन को परफेक्ट बना सकेंगे। एक भी लाइन आपकी गलत ट्रेस हो जाए तो फिर जो डिज़ाइन होता है वो उस तरह से क्रिएट नहीं हो पाता जिस तरह से हमने इसको जो है बनाया होता है। अब यहाँ से ये वाली लाइन सेम इसी तरह से इसको भी हम इस तरह से लेकर आएंगे और खींच लेंगे। और सेम कलर का धागा ही यूज़ करना है, क्योंकि डिफरेंट यूज़ करने से जो है वो फिर नज़र आता है, वो अच्छा नहीं लगता। तो इसी तरह से हम इस पर भी पर्ल्स लगा के इसको जोड़ देंगे। तो ईद हो या पार्टी वगैरह हो तो बच्चों की इस तरह की फ्रॉक्स बहुत खूबसूरत लगती हैं, बहुत प्यारी बनती हैं इस तरह से। यहाँ से इसको भी मैंने देखिए नीचे लेकर पक्का कर दूंगी इस तरीके से। अब ये देखिए एक फ्लावर मैंने इस तरह से ये देखिए ये सारा कंप्लीट कर लिया है। अब ये जो हमने यहाँ पर लाइन लगाई थी बिल्कुल ये देखिए दरमियान में यहाँ पर, इसको हमने जिस साइड की लाइन लगी हुई है इसी तरह से हमने नीडल को निकालना है यहाँ से इस तरह से। अब ये देखिए इसको हम इस साइड के इस तरह से खींच लेंगे और ऊपर पल्स लगा देंगे।
तो हमने हाथ की मदद से इसको इस तरह से पकड़ कर रखना है और फिर अपने जो है ना लॉक भी लगाने होते हैं और पल्स को भी जो है ना मजबूत करना होता है इसके साथ। ये देखिए, अब हमने ये वाला जो है सेम इसी तरह से जैसे हमने पहले वाले में किया था उसी तरह से इसको भी हमने जो है बनाना है। देखिए इस तरीके से लेकर आना है और यहाँ से हमने खींच लेना है और फिर हाथ की मदद से इसको पक्का कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से हमने इस तरह से करना है। तो सबको हम नीचे इसलिए लेकर जा रहे हैं क्योंकि फ्रंट हमारी साइड है, तो फ्रंट साइड पे हम इसकी जो है ना नोट जो होती है वो नहीं लगाएंगे गिरा, तो बैक साइड पर हम लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से, और बहुत इजी और बहुत खूबसूरती से आप बना सकते हैं। और इस तरह की जो डिज़ाइन होती है बुटीक स्टाइल रेडीमेड जो होते हैं ना बच्चों की फ्रॉक्स मिलते हैं, तो हम ज़रूरी नहीं कि बाज़ार से लें, बहुत महंगे आजकल मिलते हैं, तो हम घर पर भी बच्चों की इस तरह की जो है ना डिज़ाइनिंग कर सकते हैं फ्रॉक्स की। और इसमें जो साइज़ है कोई भी बच्ची का बना सकते हैं, बड़े भी इसमें बना सकते हैं, इनको अच्छा लगे तो बड़े भी अपनी पेटी पर इसकी जो है ना डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। ये देखिए इसी तरीके से मैं दरमियान वाले को कर रही हूँ, ये देखिए इस तरह से। तो सेकंड भी बनाने का मकसद ये था कि ताकि आपको अच्छे से जो है डिज़ाइन समझ आ जाए और अच्छे से आप इसको समझ सके कि किस तरीके से मैंने इसको बनाया है। और उसी तरह से मैं आपके सामने जो है ना रिपीट कर रही हूँ और उसी तरह से जो है ना लेकर जा रही हूँ। ये देखिए अब इसी तरह से फ्लावर बनाने के बाद हमारी ये वाली जो है ना इस तरह से, तो बहुत इजी डिज़ाइन है, बहुत इजीली आप इसको बना सकते हैं और बहुत प्यारा लगता है बच्चों की फ्रॉक पर। तो इस तरीके से सारे को हमने जो है ना कंप्लीट करना है। तो दो फ्लावर्स जो है मैं आपके सामने बना रही हूँ और दोनों के आपको बता दिया है कि किस तरह से मैंने लिए हैं और कितना धागा यूज़ किया है और किस तरह से। अब इस तरह से ये वाला भी हम इस तरह से बना लेंगे, यहाँ से लेंगे और यहाँ पर जिस साइड की लाइन होगी उसी साइड का हम अपनी नीडल का धागा लेकर जाएंगे और उसको फिर हम अपने हाथ की मदद से खींच लेंगे और वहाँ पे टांका लगा देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए दोनों फ्लावर्स बना लिए। अब सेम इसी तरह से हम ये वाला बनाएंगे। तो ये मैंने एक लाइन फुल कंप्लीट कर लिया। सेम इसी तरह से दूसरी लाइन पे भी हमने ऐसे ही बनाना है। अब यहाँ पर भी हम इधर से स्टार्ट करेंगे, ये देखिए यहाँ से और यहाँ से हमने इस तरह से लेना है और इसको हमने देखिए खींच लेना है। सेम उसी तरह से हमने दूसरी लाइन को भी कंप्लीट करना है और बनाना है।
तो ये देखिए इस तरीके से सेम इसी तरह से हम करेंगे और बहुत खूबसूरत ये फ्रॉक बनती हैं बच्चों की। ये दोनों लाइंस मैंने कंप्लीट कर ली हैं। अब यहाँ पर ये जो हमने निशान लगाए थे दरमियान में इसके, इसको भी हमने इसी तरह से लेना है जो कि लाइट हो चुके हैं, क्योंकि हम डिज़ाइन बना रहे हैं तो वो हाथ से पकड़ पकड़ कर लाइट हो जाते हैं। इसको भी इस तरह से पकड़ना है और यहाँ से खींचकर पर्ल्स लगा देना है हमने। और ये बहुत खूबसूरत डिज़ाइन है और अगर हम पर्ल्स नहीं लगाए तो उस तरह से जो है ना डिज़ाइन में फिनिशिंग नहीं आती। पर्ल्स लगाने से हमारा जो डिज़ाइन है बहुत खूबसूरत और प्रोमिनेंट हो जाता है और उसकी जो लुक होती है वो बहुत प्यारी हो जाती है। अब इसी तरह से सेम जो है ना बाकी सारे भी जो है ना हम कंप्लीट कर लेंगे जो पर्ल्स लगाकर दरमियान में। ये देखिए इस तरह से मैंने बना लिया। अब यहाँ से भी हमने इसके फ्लावर की शेप देनी है। तो ये देखिए इस तरह से स्टार की शेप आ जाती है फ्लावर के अंदर। तो ये देखिए इस तरह से ये मैंने कंप्लीट कर लिया है जो कि बहुत खूबसूरत बनी है। अब आप कहेंगे कि इसको हम स्टिच कैसे करेंगे, तो परेशान होने की बात नहीं है। इस तरह की डिज़ाइन की फ्रॉक्स जो है मैं फुल कटिंग और स्टिचिंग के साथ वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, आप वहाँ से सीख सकते हैं और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी और एंड स्क्रीन पर भी लगा दूँगी कि इस तरह की जो फ्रॉक्स होती हैं उनको नेक कैसे बनाया जाता है और स्लीव्स कैसे बनाए जाते हैं उनके, तो वो फुल वीडियो कटिंग और स्टिचिंग और डिज़ाइनिंग के साथ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी आज की तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आज का डिज़ाइन कैसा लगा। अल्लाह हाफिज़।